मैं इस वक्त खड़ा हूं पटेल चौक के पास, जहां पर सरदार पटेल का स्टैचू है। यहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उन्हें नमन करेंगे, श्रद्धांजलि देंगे और उसके बाद BJP राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में भाग लेंगे। मैं इस वक्त पटेल चौक में खड़ा हूं। यहां पर तीन बजे कहा जा रहा है BJP की तरफ से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर आएंगे और यहां से सरदार पटेल को नमन करते हुए, श्रद्धांजलि देते हुए एनडीएमसी convention centre जाएंगे, जो महज एक किलोमीटर, लगभग एक किलोमीटर की दूरी पे है। ये कहा जा रहा है कि वो एक रोड शो के जरिए यहाँ से निकलेंगे, लेकिन फिलहाल अभी ट्रैफिक चालू है। लेकिन आप देख सकते हैं किस तरह की व्यवस्था बनाई गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री के कटआउट्स, भाजपा के कटआउट्स, झंडे लगे हुए हैं और यहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रोड शो के जरिए अपने कार्यकर्ताओं के बीच यहां से एनडीएमसी convention centre जाएंगे, जहां पर BJP राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है। आप देख सकते हैं यहां से महज एक किलोमीटर दूर एनडीएमसी convention centre है, जहां पर BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है। BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक उस वक्त हो रही है जब दो हज़ार तेईस में नौ राज्यों के विधानसभा चुनाव और 2024 में लोकसभा के चुनाव होने हैं, तो काफी अहम है ये बैठक और साफ तौर पे चेहरे और एजेंडे पर मंथन होगा। प्रधानमंत्री आज इस बैठक में भाग लेंगे। शाम चार बजे राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक शुरू होगी। दो दिनों की ये बैठक है। आप देख सकते हैं किस तरह से इस रोड को सजाया गया है, जो सीधे जयसिंह मार्ग है और ये सीधे एनडीएमसी convention centre को जाता है, जहां पर BJP राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है। काफी इंपॉर्टेंट बैठक है BJP की तरफ से और दो हज़ार तेईस के लिए और दो हज़ार चौबीस की रणनीति तैयार की जाएगी, साफ तौर पे ये कहा जा रहा है। और जिस तरह से गुजरात में BJP की प्रचंड विजय हुई है, उसको देखते हुए यहां भी कार्यकर्ताओं के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रोड शो होगा और महज एक किलोमीटर रोड शो, और साफ तौर पे वो पैदल चलेंगे या गाड़ी में होंगे, लेकिन साफ तौर पे काफी कम दूरी पर है ये एनडीएमसी सेंटर, महज एक किलोमीटर, लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर ये मौजूद है। और साफ तौर पे ये कहा जा रहा है कि चेहरे और एजेंडे पर साफ तौर पे आज चर्चा होगी। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जो UTTAR Pradesh के मुख्यमंत्री हैं, वो भी यहां पहुंचेंगे। तमाम दोनों उप मुख्यमंत्री भी BJP कार्यकारिणी की बैठक में सम्मिलित होंगे। तमाम राज्यों के BJP शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री यहां मौजूद होंगे। साफ तौर पे ये कहा जा रहा है कि तेईस और चौबीस का जो एजेंडा है यहां पर डिस्कस होगा BJP के तमाम राष्ट्रीय कार्यकारिणी कार्यकारिणी की बैठक में। साफ तौर पे आप देख सकते हैं किस तरह से इस रोड को सजाया गया है। थोड़ी देर में ये कहा जा रहा है कि तमाम जो दिल्ली भर के कार्यकर्ता, देश भर के कार्यकर्ता यहाँ मौजूद होंगे। प्रधानमंत्री उनका अभिवादन स्वीकार करेंगे। आप देख सकते हैं जिस तरह से बैरिकेड्स बने हैं, उस वक्त उसके पीछे कार्यकर्ता होंगे। कई जगह स्क्रीन्स लगे हुए हैं जहां रोड शो को दिखाया जा रहा है, पहले के रोड शो को दिखाया जा रहा है। पानी की व्यवस्था है, पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान यहां मौजूद हैं, दिल्ली पुलिस की टीम, भारी टीम डिप्लॉयमेंट है यहां पर, चूंकि सुरक्षा के व्यापक इंतजाम यहां पर किए गए हैं। तो कहीं ना कहीं साफ तौर पे एक बड़ी बैठक है भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक। 2023 और 2024 की रणनीति पर चर्चा होगी और साफ तौर पे 9 राज्यों के विधानसभा चुनाव हैं और उसके बाद लोकसभा का चुनाव 2024 का। तो कहीं ना कहीं BJP चाहती है कि तमाम राज्यों में प्रचंड विजय मिले, प्रचंड जीत हो भारतीय जनता पार्टी की, और आज उसी के तहत BJP राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक यहां पर होनी है। आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कटआउट्स तमाम जगह उनके स्वागत के लिए स्टेज बनाए गए हैं और लोगों का जमावड़ा अभी से शुरू हो चुका है। लोग यहां से एनडीएमसी सेंटर की तरफ रुख कर रहे हैं। तमाम जो कार्यकर्ता हैं, तमाम जो क्षेत्रीय नेता हैं यहां पर मौजूद हैं। आप देख सकते आप देख रहे हैं स्क्रीन्स लगे हुए हैं। प्रधानमंत्री लोगों का अभिवादन स्वीकार कर यहाँ करेंगे। तमाम देश भर के कार्यकर्ता, दिल्ली के कार्यकर्ता यहाँ मौजूद हैं। अब मैं तमाम लोगों से भी बात करूंगा। सर, आज एक रो, रोड शो के जरिए प्रधानमंत्री एनडीएमसी सेंटर जाएंगे, क्या मैसेज होगा?
नहीं, देखिए, गुजरात में ऐतिहासिक जीत हुई है और उसको लेकर दिल्ली के लोग बहुत ही भव्य अभिनंदन माननीय प्रधानमंत्री जी का आज करेंगे और आप देखेंगे कि पूरी तैयारी हो रही है और पूरे मन से पूरे दिल्ली से लोग यहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन करने के लिए गुजरात की ऐतिहासिक जीत के ऊपर यहाँ पर आ, आ रहे हैं।
महज एक किलोमीटर का रास्ता है, क्या पैदल चलेंगे या गाड़ी में सवार होंगे?
इसकी जानकारी अभी हमें पूरी नहीं है कि सुरक्षा के कारणों से, लेकिन ये तय है कि रोड शो यहाँ से आरंभ होगा और एंडिंग convention centre तक जाएगा और प्रधानमंत्री जी चाहे वो पैदल होंगे या गाड़ी पर, लेकिन लोग अपने मन से और पूरे योग से उनका अभिनंदन करने के लिए पूरी तरह से उत्साहित हैं, तैयार हैं और मन में उमंग लेकर यहाँ पर आ रहे हैं।
आप देख सकते हैं BJP के नेता हैं, दिल्ली BJP के नेता हैं और तमाम तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। तमाम कटआउट्स लगे हैं, स्क्रीन्स लगे हैं, जहां प्रधानमंत्री के जो पहले के रोड शो हैं उसको दिखाया गया है। दिल्ली पुलिस की टीम डिप्लॉयमेंट काफी भारी संख्या में है। सुरक्षा के मद्देनजर, चूंकि गणतंत्र दिवस के मद्देनजर अलर्ट भी घोषित किया गया है, तो कहीं ना कहीं जिस तरह से अभी प्रधानमंत्री के काफिले में चूक हुई थी सुरक्षा को लेकर, तो कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस और तमाम एजेंसियां अलर्ट हैं कि इस तरह की दोबारी दोबारा घटना न हो। तो कहीं ना कहीं अब मैं इस वक्त पहुंचने वाला हूं एनडीएमसी सेंटर, जहां पर BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी। दो दिनों की बैठक है, तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री यहां मौजूद होंगे और चर्चा होगी 2023 और 2024 की। 2023 में 9 राज्यों के विधानसभा चुनाव हैं और 2024 में लोकसभा के चुनाव। तो कहीं ना कहीं BJP चाहती है कि इस रणनीति के जरिए वो तमाम राज्यों में जीत हासिल करे, लोकसभा चुनाव में फिर से सरकार बनाए। तो कहीं ना कहीं एक अहम चर्चा, गहन चर्चा, गहन मंथन यहां पर राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में होगी। साफ तौर पे UTTAR PRADEsh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी इस बैठक में मौजूद होंगे। पौने तीन बजे वो सीधे लखनऊ से सीधे यहाँ दिल्ली आएंगे और आज और कल दोनों जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है वहां पर शिरकत करेंगे। आप देख सकते हैं तमाम जगह पर उनके स्वागत की तैयारी चल रही है। दोनों दोनों तरफ तमाम जो जिला के मंडल के BJP के सदस्य हैं वो यहाँ पर उन्हें पहुंचने को कहा गया है। तमाम लोगों के साथ कार्यकर्ता अपने नेताओं के साथ यहाँ पर पहुंचेंगे, उनका अभिवंदन अभिवंदन स्वीकार करेंगे। आप देख सकते हैं एनडीएमसी सेंटर सामने और वहां पर प्रधानमंत्री पहुंचेंगे और चार बजे के बाद BJP राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी। आप देख सकते हैं सर यहाँ पर खड़े हैं। सर, क्या माहौल है BJP का?
बहुत बढ़िया माहौल है, बहुत बढ़िया माहौल है। देश देश में नहीं, पूरे विदेशों में भी भाजपा का माहौल चल रहा है जो है ना। मोदी इज ग्रेट, राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय नेता मोदी जी जो है ना।
आप देख सकते हैं तमाम लोगों का जमावड़ा धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। ये एनडीएमसी सेंटर है जहां पर BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है। प्रधानमंत्री रोड शो के बाद सीधे इसी एनडीएमसी convention centre पर पहुंचेंगे और जहां से चार बजे के बाद BJP राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक शुरू हो जाएगी और उसके बाद दो दिवसीय कार्यक्रम में तमाम एजेंडे, आर्थिक प्रस्ताव आएंगे, राजनीतिक प्रस्ताव आएंगे और सबसे बड़ी बात है 2023 और 2024 में किस तरह की रणनीति बनेगी, BJP किस तरह से तमाम राज्यों में चुनाव जीतेगी, खासकर नौ राज्यों में 2023 में चुनाव होने हैं और सबसे बड़ी बात है 2024 में लोकसभा का चुनाव और उससे भी सबसे बड़ी बात है कि क्या जेपी नड्डा दोबारा राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे, उस पर भी यहां पर गहन चर्चा होनी है। कैमरामैन राहुल के साथ पुष्कल, Bharat Samachar, दिल्ली।